चलिए बच्चों आज हम वृत्पे बात करते हैं सबसे पहले तो मैं वृत्प को परिभाशित कर दूँ किसी समतल पर ऐसा बिंदुपत जिसकी जिस पर इस्थित प्रत्यक बिंदु की किसी निश्चित बिंदु से दूरी समान होती है वृत्त कहलाता है अगर इसकी परिभाशा देखें तो ये कहा जा सकता है किसी समतल पर ऐसा बिंदुपत जिस पर इस्थित प्रत्यक बिंदु की किसी निश्चित बिंदु से दूरी समान होती है वृत्त कहलाता है जैसे हम माल लें ये एक्स वाई अक्षपर या एक्स वाई निर्देशांक्षपर निर्देशांग पर ये एक बिंदु है ये एक निश्चित बिंदु है और ये एक ऐसा बिंदु पत जिस पर इस्थित प्रत्यक बिंदु की इस निश्चित बिंदु माल लेते हैं ये निश्चित बिंदु या निश्चित बिंदु सी है इस निश्चित बिंदु सी से इस पर इस्थित प्रत्यक बिंदु की दूरिया बराबर है तो इस बिंदु पत को हम वृत्त कहते हैं और इस निश्चित बिंदु को वृत्त का केंद्र कहा जाता है इस निश्चित बिंदू से बृत्पर इस्थित किसी भी बिंदू की जो दूरी होगी मालने ये बृत्पर इस्थित एक बिंदू है पी तो इस केंद्र से पी की जो दूरी होगी इसको बृत्प की त्रिज्या कहा जाता है वृत्य की त्रिज्या को आर्श से प्रदर्शित करते हैं कुल मिलाकर अगर आप देखेंगे तो संतल पर इस्थित ऐसा बिंदु परत जिस पर इस्थित प्रत्य बिंदु की किसी निश्चित बिंदु से दूरियां समान होती है वो वृत्य कहलाएगा और वो जो निश्चित बिंदु होगा जिससे वृत्य पर इस्थित प्रत्य बिंदु की दूरियां नियत होती है उस निश्चित बिंदु को या निश्चित बिंदु को हम वृत्य का कहते हैं केंद्र कहते हैं और वृत्य के केंद्र से वृत्य के उपर ये वृत्ति की परीधी पर इस्थित प्रतेक बिंदु की दूरी को उस वृत्ति की तृज्जा कहते हैं आईए आज हम इसी वृत्त के समिकरण के रूप में जाएँ कि इस वृत्त का समिकरण क्या होता है कि जैसे हमने देखा कि वृत्व पर दो बाते हैं एक वृत्व की तुरिज्या और दूसरा वृत्व का केंद्र यदि हमको वृत्व का केंद्र और वृत्व की ग्रिज्या दोनों प्राप्त है या ग्यात है तो हम उस वृत्य का समीकरण ग्यात कर सकते हैं। ग्रिज्या ग्यात कर सकते हैं। ग्रिज्या मूल बिंदू हो और त्रिज्या आर हो। ऐसी स्थिति में जब वृत्य का केंद्र मूल बिंदू है और वृत्य की त्रिज्या आर है तो उस वृत्य का समीकरण क्या होगा। यह अगर हमको देखना है हमाल लेते हैं समतल पर यह निर्देशा आक्ष एक्स और वाई आक्ष हैं। सर्थ यह कहा जा रहा है यह मूल बिंदू है कि यदि केंद्र का वृत्य का जो केंद्र है यह मूल बिंदू है और इसकी त्रिज्या आर है अर्थात इस प्रकार का यह वृत्य है। ये बृत्त का केंडर सी से प्रदर्शित कर रहा है क्योंकि ये मूल बिंदु है इसलिए इसका निर्देसांग कितना हो जाएगा सुन्ने सुन्ने हमको इस बृत्त का समिकरण बताना है यदि मालने कि बृत्त परिस्थित कोई चर बिंदु पी है जहां पी का निर्देसांग एक्स वाई है तो सी से यदि हम पी को मिला दें तो सी पी बृत्त की परिभाशा से सी पी क्या हो जाएगा बृत्त की त्रिज्या आ इस प्रकार से यदि बृत्त का के अंदर बराबर ओ ओ ओ अर्थात मूल बिंदो माना बृत्त की परिदी परिस्थित चेर बिंदो पी एक्स वाई है तो बृत्त की त्रिज्या आर बराबर होगा सी पी हमको मालूम है सी पी अर्थात बिंदू सी और पी के बीच की दूरी सी का निर्दे सांग है जीरो जीरो पी का निर्दे सांग है एक्स वाई तो सी पी पराबर हो जाएगा एर्थात बिंद की त्रिज्या हमको प्राप्त होगा एक्स माईनस जीरो होली स्क्वाई प्लस वाई माईनस जीरो होली स्क्वाई का रूट रूट आफ एक्स माईनस जीरो होली स्क्वाई प्लस 5 माइनस 0 होली स्क्वार या सरल करने पर प्राप्त होगा वृत्त की त्रिज्या आर बराबर प्राप्त होगा अंडर रूल x स्क्वार प्लस y स्क्वार या फिर इसको और सरल करें दोनों और पूर्ण वर्ग करने पर r स्क्वार इसक्वार प्लस y स्क्वार या इसको लिखा जा सकता है x स्क्वार प्लस y स्क्वार इसे हम वृत्त का अभिष्ट समीकरण होगा यह एक ऐसे वृत्त का शमीकरण है जिसका कैंदर 00 और त्रिज्या R है चुँकि यह समीकरण वृत्त की परीधी पर इस्थित किसी चर बिंदू के X और Y के निर्दे सांकों के बीजी संबंद प्रदर्शित करता है इसलिए इसे हम वृत्त का शमीकरण कहेंगे अर्थाथ यदी वृत्त का कैंदर 00 और शन्य मूलबिंदू है वृत्त की त्रिज्या R है तो उस वृत्त का शमीकरण होगा X स्कUAR प्लस Y स्कUAR इस एक्वल तो R स्कUAR जहां R उस वृत्त की त्रिज्या होगी इसी प्रकार से अगर बृत्य का केंद्र मूल बिंदू न होकर कोई अन बिंदू है तो उस इस्थिदी में बृत्य का शमी करन क्या होगा ये अब हम देखते हैं यदि वृत्य का केंद्र एच के और द्रिज्या आ रहा है इस इस्थिदी में बृत्य का समी करन क्या होगा माल लेते हैं संतल एक्स वाई पर ये एक वृत्य है इस वृत्य का केंद्र सी इसका निर्देसांग है एच के और इसकी त्रिज्या है आर तो हमको ऐसे वृत्य के समी करन को प्राप्त करना है यदि बृत्य का केंद्र सी ये दिया है ह के वृत्य बराबर कितना है आर है तो बृत्य का समी करन प्राप्त करने के लिए हम सबसे पहले बृत्य की परीधी पर एक चर बिंदू की कल्पना कर लेते हैं ये बृत्य की परीधी है यदि बृत्य की परीधी पर एक चर बिंदू P है और इस P का निर्देसांग सपोज माल लेते हैं कितना है एकस वाई है तो शीधी बात है बृत्य की परिभास बृत्य के तरिज्ज्य की परिभासाश हमको मालूम है CP जो होगा C को बिंदू P से मिलाने वाली जो रेखा खंड होगी ये CP बृत्य की तरिज्ज्य होगी CP बराबर कितना हो जाएगा R, चुकि दिया हुआ है हमको प्रुत्य की त्रिज्य R है तो पहले हम प्रुत्य की त्रिज्य निकाल ले है अतह, R बराबर हमको मिलेगा C, P C का निर्दे सांग है H, K P का निर्दे सांग है X, Y H, K और X, Y बिंदू के बीच की दूरी यह C, P is equal to प्राप्त होगा अंडर रूट X minus H whole square प्लस Y minus K whole square या फिर R is equal to दोनों और का अगर हम पुर्ण वर्ग कर दें तो R square is equal to इधर square करने पर रूट हड़ जाएगा X minus H whole square प्लस Y minus K whole square या फिर सको लिखा जा सकता है राइट साइड की राशी को मैं लेफ्ट साइड लिख रहा हूँ X minus H whole square प्लस Y minus K whole square is equal to R square यह एक ऐसा समीकरण है जो ब्रित्य की परीधी पर इस्थित बिंदू के X और Y निर्देसांगों के बीच के बीजी संबंथ को व्यक्त करता है इसलिए इसे हम ब्रित्य का समीकरण कहेंगे कुल मिलाकर यदि ब्रित्य की त्रिज्या R है और केंदर का निर्देसांग H के है तो ऐसे ब्रित्य का समीकरण होगा X minus H whole square प्लस Y minus K whole square is equal to R square हुआ है चलिए इन समीकरणों से संबंधें कुछ समस्याओं प्राबलम पे बात करते हैं यदि हमको जैसा एक प्रस्ण है उस प्रित्त का समीकरण ज्याद कीजिए जिसका केंद्र माइनस फाइब फोर और त्रिज्जन नौ है प्रस्ण है उस प्रित्त का समीकरण ग्याद कीजिए जिसका केंद्र माइनस फाइब फोर और त्रिज्जन नौ है कुछ दिर पहले हमने देखा था ऐसे प्रित्त का समीकरण जिसका केंद्र दिया हो और त्रिज्जन दिया हो उस प्रित्त का समीकरण ग्याद किया जा सकता है यहां प्रित्त का केंद्र माइनस फाइब फोर रथाथ ह के कमान दिया हुआ है माइनस फाइब पॉर और त्रेजिया आर इस इक्वल टू दिया हुआ है, नाइन, व्रित्त का केंद्र, एच के, ये बराबर दिया हुआ है, माइनस फाइब फॉर, त्रिज्या, आर बराबर, ये दिया हुआ है, नाइन, हमको मालुम है, ऐसा बरित्त, जिसका केंद्र, हक है, और त्रिज्या आर है, उस बरित्त का समीकरन होता है, X minus H whole square plus Y minus K whole square is equal to R square उस समीकरण से चूंकि H के केंद्र वत्रिज्या और वाले व्रित्य का समीकरण यह होता है X minus H whole square plus Y minus K whole square is equal to R square तो इस समीकरण में H is equal to minus 5 K is equal to 4 और R is equal to 9 रग दें तो हमको अभिश्य व्रित्य का समीकरण प्राप्त हो जाएगा इस समीकरण से X minus H H की value हम रखेंगे minus 5 minus 5 whole square plus Y minus K तो Y minus K K का मान रखना पड़ेगा 4 whole square is equal to R square R का मान दिया है 9 तो 9 का वर्ग इस समीकरण को सरल करेंगे तो सरल करने पर प्राप्त होगा X minus minus प्लस हो जाएगा X plus 5 whole square plus Y minus 4 whole square is equal to 9 square हो जाएगा 81 कुल बिला कर इसका अगर हम expansion कर दें प्रशार कर दें ती हो जाएगा X square plus 2 into X into 5 10 X plus 5 square 25 यह प्रशार किया गया A plus B whole square से A square plus 2AB plus B square ठीक ऐसे ही Y minus 5 का whole square इसका प्रशार कर देते हैं A minus B whole square से A square means Y square minus 2AB 2 into Y into 4 2 into Y into 4 हो जाएगा 8Y plus B square means मतलब 4 square और यह हो जाएगा 16 is equal to 81 सरल कर के लिग दें X square यह X square plus Y square plus Y square plus 10 X plus 10 X minus 8Y minus 8Y plus 25 plus 16 यह हो जाएगा यह हो जाएगा अगर हम इसको जाएगा इसको जाएगा तो 25 16 हो गया 41 रिणिक्यासी यह हो जाएगा minus 40 is equal to 0 इस प्रकार से यह एक ऐसे वृत्त का शमी करण होगा जिसका केंद्र minus 5,4 और तृज्या कितनी होगी 9 होगी जब हमको इस प्रकार से किसी वृत्त का शमी करण बनाना हो जिसके वृत्त के केंद्र का निर्दे सांग दिया हो और वृत्त की तृज्या दी गई हो तो हमेशा हमको जब उत्तर बताना होता है तो वो व्यापक रूप में बताएंगे जो इस बात को बताएगा कि इस पृत्य का केंदर कितना है और इस पृत्य की तिज्जा कितनी है चलिए इसी से रिलिटेड एक दूसरा प्रश्न देखें झालिए एक जाईब का इस प्रश्न देखें झालिए एक उखेंगा तिक से जो खक दिए झालिए एक दिए। दूसरा प्रश्ण ये कहता है कि उस पृत्त का समीकरन ग्याद केजिए जो मूल बिंदू से गुजरता है तथा जिसका केंदर तीन चार है प्रश्ण है उस पृत्त का समीकरन ग्याद केजिए जो मूल बिंदू से गुजरता है तथा जिसका केंदर तीन चार है इस प्रश्ण को हल करने के लिए फ़हले हम थोड़ा सा इसका डाइग्राम बना लें जिसका जो हल होगा माल लेते हैं ये एकस वाई संतल पर एकस वाई निर्दे साच है जैसा कि प्रश्ण में कहा गया है ऐसे बृत्त का हमको शमीकरन ग्याद करना है जो मूल बिंदू से गुजरता है और जिसका केंदर तीन चार है यहाँ पर कहीं पर बिंदू तीन चार आएगा तो ये एक ऐसा बृत्त होगा जो मूल बिंदू से होकर जाएगा जा रहा है और इसका केंदर है तीन चार ये सेंटर सी है हमको इस बृत्त का शमीकरन बताना है जो ये केंदर ओ से होकर जाता है मूल बिंदू ओ से होकर जाता है और इसका केंदर है तीन चार साफ तिक्रा है कि चूंकि ये मूल बिंदू से होकर जाता है इसलिए केंदर से इस मूल बिंदू के बीच की जो दूरी होगी वो बृत्त की तरिज्या होगी अर्थाथ सी ओ जो होगा वो बृत्त की तरिज्या होगी केंदर से परीधी पर इस्थित किसी भी बिंदू की दूरी उस वृत्त की तरिज्या कहलाती है तो चूंकि O वृत्त जो है मूल बिंदू से होकर जा रहा है अर्थाथ साफ है कि मूल बिंदू वृत्त की परीधी पर होगा केंदर C जिसका निर्दे सांग है 3-4 C से O की जो दूरी होगी ये वृत्य की तिर्जय कितनी होगी R होगी जो दिया है हमको दिया है की वृत्य का केंदर H के ये वराबर दिया हुआ है 3, 4 इस प्रस्ण में हमको तिर्जय नहीं दी गई है अब प्रत्यक्ष रूप से हमको तिर्जय का मान दिया गया है जो हमको ग्याद करना है चुँकि वृत्य जो है मूल बिंदू से होकर जाता है तो केंदर से मूल बिंदू के बीच की जो दूरी होगी वो उस बिंदू की तिर्जय के बराबर होगी तिर्जय आर बराबर हो जाएगा सी से ओ की दूरी सी ओ और सी का निर्दे सांग है 3-4 मूल बिंदू ओ का निर्दे सांग है 0-0 इसलिये सी ओ के बीच की दूरी होगी अंडरूर 3-02 प्लस 4-02 जा फिर अंडरूर 3-0 l-4 सररल करने पर क्राप्थ होगा 3 स्क्वार 9 प्लस 4 स्क्वार हो जागा 16 अंडर रूट 25 मतलब 5 कुल मिलाकर वृत्य की तृज्जा कितनी हो गई 5 और केंद्र है इसका HK is equal to 3,4 हमको मालूम है कि जिसके केंद्र का निर्दे सांग दिया है और तृज्जा दी हुई है उस वृत्य का समी करण अता वृत्य का समी करण हम बना शकते है अता वृत्य का समी करण यह हो जाएगा x-h o² प्लस y-k o² is equal to r² से यदि इस समी करण में hk और r का मान हम तक दें तो वृत्य का समी करण प्राप्त हो जाएगा h का मान रखना होगा 3 और k का मान रखना होगा 4 मान रखने पर प्राप्त होगा x-3 o² प्लस y-4 o² is equal to r का मान है 5 5 का वर या फिर x-3 o² प्लस y-4 o² is equal to 25 यह उस वृत्य का समी करण होगा कुल मिलाकर यदि हमको वृत्य के दो समी केंद्रा और तेज्ज्या मालूम है तो किसी भी वृत्य को हम ग्याद कर सकते हैं आईए इस सम्बंदित और कुछ सवाल देखें हादथ यह लूत्य कर देखें यह लूत्य कर दिए लूत्य कर देखें पिर्णी करद से एंव वृत्य का हाद़ आईए यह लगए यह लूत्य का प्रस्टन है उस वृत्तिका समीकर्ण ग्याद कीजिए जिसका केंदर दो तीन है तथा जो रिखाए हूँ 3X-2Y-1 is equal to 0 तथा 4X-2Y-27 is equal to 0 के प्रतिछेद बिन्दू से होकर गुजरता है पहले मैं प्रस्टन बता दूँ प्रस्टन है उस वृत्तिका समीकरण ग्याद कीजिए जिसका केंदर 2-3 है और जो रेखाओ 3X-2Y-1 रेखाओ 3X-2Y-1 is equal to 0 तथा दूसरी रेखा है 4X-2Y-27 4X-2Y-27 is equal to 0 के प्रतिछेद बिन्दू से होकर जाती है प्रस्टन है यह है उस वृत्तिका हमको समीकरण ग्याद करना है जिसका केंदर है 2-3 और जो इन दोनों रेखाओ 3X-2Y-1 is equal to 0 और 4X प्रतिछेद बिन्दू से होकर गुजरती है तो जो चीज़ दी है पहले उसको हम लिख लिए प्रतिका केंदर HK यह बराबर दिया हुआ है 2-3 चुंकि यह ब्रति इन दोनों रेखा 3X-2Y-1 is equal to 0 और 4X-2Y-27 is equal to 0 इन दोनों के प्रतिछेद से बिन्दू से होकर जाती है इसलिए पहले हमारा उदेश होगा कि इन दोनों रेखाओं का प्रतिछेद बिन्दू निकाल ले तो दी गई रेखा है पहरी रेखा दी हुई है 3X-2Y minus 1 is equal to 0 इस रेखा को हम सम्मिकरण एक से प्रदर्शित कर दें दूसरी रेखा है 4X plus Y minus 27 is equal to 0 यह दूसरी सम्मिकरण से इसको प्रदर्शित कर दें चुकि इन दोनों रेखाओं के प्रतिछेद बिन्दू से होकर जाती है तो साफ चाहिर है कि पहले हमको इन दोनों रेखाओं का प्रतिछेद बिन्दू निकालना होगा और प्रतिछेद बिन्दू निकालने के लिए जैसा हागी हमको मालूम है कि ये X और Y के युकपत समिकरण है और युकपत समिकरण को हम वज्रगुन खर्ण विधी से अगर हम हल कर ले तो वज्रगुन खर्ण विधी से हम इसको लिख सकते है इसलिए x upon अगर वज़वन खण लगाएं तो ये पत छुट जाएगा सिधे y की इन गुणांकों का गुणा कर दे minus 2 into minus 27 ये हो जाएगा 54 minus 1 into minus 1 minus 1 minus minus plus 1 बराबर y बटा जब लेना होगा तो y वाले पत को छोड़ दे नीचे से चालू करने 4 into minus 1 minus 4 minus 3 into minus 27 तो minus into minus से प्लस हो जाएगा 3 गुणित 27 21 से बराबर 1 बटा इस पत को अगर छोड़ दे 3 गुणित 1 3 रेन 4 गुणित रेन 2 रेन 8 तो रेन 8 हो जाएगा यदि हम पूरे समी करण में 11 से गुणा कर दें तो ये कट जाएगा बराबर मिलेगा साथ इस प्रकार से X और Y के जो दो माना है वो पतिछेद बिंदू के निर्देसांग को प्रदर्शित करेंगे अब हमारा पुराना शवाल आ गया जो पिछले सवाल हमने अगर किया था अतहा वृत किस बिंदू से होकर जाएगा X निर्देसांग है 5 Y निर्देसांग है 7 5 साथ से जाएगा बृत्य का केंदर है 2,3 और रित 5,7 से होकर गुजरता है तो फिर से उसी सुत्र को हम एपलाई कर लेंगे कि X माइनस H होल इसक्वार प्लस Y माइनस K होल इसक्वार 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 से बृत्य का हम समीकरण प्राप्त कर लें सीधे सीधे हम लिख सकते हैं अता बृत्य का समीकरण X माइनस H होल इसक्वार प्लस Y माइनस K होल इसक्वार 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 से अगर हम निकालना चाहें तो अभी हमको H कमान मालूम है K कमान मालूम है R कमान प्राप्त नहीं है R कमान निकालना होगा H के हमको ने लिखा था 2-3 तो पहले R निकाल ले हैं फिर इस समीकरण में मान रख देंगे व्रित्य की त्रिज्या R बराबर केंद्र था 2-3 और व्रित्य की परिधी परिश्थित बिंदू है 5-7 तो 2-3 और 5-7 के बीच की दूरी यह हमको मिल जाएगी Under root 5-2 का whole square प्लस 7-3 का whole square और यह सरल करने पर मिलेगा 5-2 का whole square 3 square प्लस 7-3 का whole square 4 square Under root 9 प्लस 16 यह 25, 25 का वर्गमूल हो जाएगा 5 तब जो मैं पहले बात लिखा था ब्रित्य का जो समीकरण लेंगे यह ब्रित्य का समीकरण होगा इस समीकरण से अगर निकाले तो यह होगा X-H H का मान है 2 whole square प्लस Y-3 whole square is equal to R का मान अभी हमने निकाला है 5 square यह अभिष्ट ब्रित्य का समीकरण होगा जिसको सरलतम रूप में पताया जा सकता है इसके आगे का जो प्रस्ण होगा वो मैं आगले पिरेड में बताऊंगा धन्यमाद क्व?! क्वीपण हुआ है जिसके जिके जिसके आग क्ला है आगे है